हत्यारों की गिरफ्तारी पर अड़े परिजन अब बैठे महापड़ाव पर। हत्या के पाँच दिन बाद भी नहीं उठाया शव, खेत के पास मारकर भाग गए थे बदमाश। डिलीवरी बॉय के मर्डर के पाँच दिन बाद भी परिजनों ने शव नहीं उठाया है। वे आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग पर अड़े हुए। मांगों को लेकर शुक्रवार दोपहर परिजनों और ग्रामीणों ने धोद थाने के बाहर महापड़ाव देना शुरू कर दिया। फिलहाल पुलिस आरोपियों की पहचान भी नहीं कर पाई है। सीओट बाड़ी के रहने वाले डिलीवरी बॉय 28 वर्षीय रामधन मीणा की उनतीस जनवरी की रात को हत्या कर दी गई थी। वह शाम के समय अपने घर लौटकर अपने खेत का गेट बंद करने गया था। काफी देर तक वापस नहीं लौटने पर परिजन देखने गए तो शव मिला। उसके शरीर पर धारदार हथियारों से वार करने के निशान मिले थे। वहीं अब शव मोर्चरी में रखा हुआ है। घटना के पाँच दिन बाद भी आरोपियों की गिरफ्तारी नहीं होने पर परिजनों और गांव के लोगों में आक्रोश है। शुक्रवार को परिजन मृतक की पत्नी को सरकारी नौकरी और परिवार को 50 लाख रुपए का मुआवजा और आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग को लेकर महापड़ाव पर बैठ गए। महापड़ाव की सूचना पर पुलिस भी मौके पर पहुंची और समझाइश की कोशिश की, लेकिन परिजन अभी भी नहीं माने। सीकर ग्रामीण सीओ नरेंद्र कुमार का कहना है कि संदिग्ध लोगों से पूछताछ की जा रही है। युवक का जिस जगह मर्डर किया गया वह इलाका कम आबादी वाला है। इसके साथ ही वहां पर कोई भी सीसीटीवी कैमरे भी नहीं लगे हुए हैं। ऐसे में पुलिस अभी तक आरोपियों का पता नहीं लगा पाई है।